नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। इस वीडियो में जो हम बात करने वाले mukhyamantri kanya utthan yojana की राशि को लेकर के, तो जैसा कि अभी आप जो है अपने मोबाइल की स्क्रीन पे देख रहे हैं कि अब तक जो है छत्तीस हज़ार एक सौ सत्तावन छात्राओं को जो है मिल चुका है उत्साहना, मतलब उत्थान योजना का राशि, यानी kanya utthan yojana का राशि जो है उसका लाभ अभी तक के छात्राओं को जो प्राप्त हो चुका है। बची हुई छात्राओं का जो शीघ्र भुगतान किया जाएगा, यहाँ पे जैसा कि बताया जा रहा है बारह हज़ार छात्राओं के खाते में जो शीघ्र भेजी जाएगी योजना की जो है रकम, यानी पचास हज़ार का जो रकम जिन भी छात्राओं का ready for payment subject for availability of fund दिख रहा है, उन सभी का अमाउंट जो है जल्दी क्रेडिट होने वाला है। अगले महीने तक जो है जितनी भी छात्राओं का रेडी फॉर पेमेंट दिख रहा है उनका पेमेंट आ जाएगा। तो अगले महीने के अंतिम हफ्ते तक का इंतज़ार तो आपको करना ही पड़ेगा। बीच में भी अगर पेमेंट आएगा तो हम वीडियो बना करके इन्फॉर्मेशन देंगे। और जिनका भी रेडी फॉर पेमेंट दिख रहा है वो नीचे कमेंट करके बता दीजिए कि भैया मेरा तो रेडी फॉर पेमेंट शो हो रहा है। साथ ही एक और बात, जिन भी छात्राओं को हमने कहा था पिछली बार वीडियो बना करके कि पोर्टल को ओपन करने के लिए जो है रिक्वेस्ट डालिए, जिससे कि जो है एजुकेशन डिपार्टमेंट तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे कि छात्राएं जो है एक्टिव है इस योजना का लाभ लेने के लिए। तो जिन्होंने भी जो है मेल किया है उनको जो है रिप्लाई में उनकी तरफ से यही आया है कि अपना ओरिजिनल मार्कशीट जो है जमा करें यूनिवर्सिटी में। तो आपको मैंने बताया भी था कल परसों के वीडियो में, जिसमें कि आपको नोटिस देखने को मिला था कि दो हफ्तों में जो छात्राओं का नाम ऐड करने के लिए कहा गया है। तो इसी वजह से जो है उनके तरफ से ये रिप्लाई आपको मिला है कि आप लोग जो है अपना अपना डॉक्यूमेंट जो है यूनिवर्सिटी में जमा करिए, जिससे कि आपका नाम ऐड हो जाए। फिलहाल आपको एक और चीज़ हम बताते हैं, जिन लोगों ने अभी तक के अपना डॉक्यूमेंट जमा कर दिया है उनको दोबारा से डॉक्यूमेंट जमा करने की ज़रूरत नहीं है। और आपको ये भी बता दें कि सिर्फ एजुकेशन डिपार्टमेंट आदेश दी है कि छात्राओं का नाम पोर्टल के ऊपर अपलोड कर देना है, लेकिन पोर्टल नहीं ओपन की है। सिर्फ ये जो खबरें हैं अखबार तक ही रह जाती है, नोटिस जो है वो पेज तक ही रह जाता है। ऑन ग्राउंड अगर वेरीफाई करके देखा जाए तो पोर्टल को ओपन अभी तक के किया ही नहीं गया है। ठीक है, बाकी जो इन्फॉर्मेशन है वो हम आप लोग को टाइम टू टाइम बताते रह रहे हैं, तो इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। kanya utthan yojana यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी छात्राओं को जो है पच्चीस व आठ हज़ार पाँच सौ छियालीस छात्राओं के खाते में पचास हज़ार रुपये मिलेंगे, ये जो है बताए गए हैं। यानी कि पहले की जो भी छात्राएं हैं सत्रह से बीस सेशन, यानी कि इक्कीस से दो हज़ार इक्कीस से पहले की जो भी उत्तीर्ण छात्राएं हैं उनको भी अभी जो पच्चीस हज़ार की राशि मिलनी है। ट्वेल्थ की भी जो छात्राएं अभी उत्तीर्ण हुई हैं उनको भी पच्चीस हज़ार की राशि मिलनी है। और दो हज़ार इक्कीस से जो भी छात्राएँ स्नातक उत्तीर्ण की है उन सभी को जो है अभी पचास हज़ार की राशि दी जाएगी। यहाँ पर कि बताया गया है कि बी आर ए बी में भी जो विभिन्न कॉलेज से स्नातक उत्तीर्ण करने वाली बारह हज़ार से अधिक छात्राओं के खाते में जो kanya utthan yojana के तहत जो है आ, मिलने वाली राशि जो शीघ्र भेजी जाएगी, जिन छात्राओं का अभी रेडी फॉर पेमेंट दिख रहा है।
निर्देशालय स्तर से जो है उनके अकाउंट का जो है सत्यापन होने के बाद जो है भुगतान की प्रक्रिया जो है शुरू कर दी गई है। और इसमें जो है तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी छात्राओं को जो है पच्चीस हज़ार व आठ हज़ार पाँच सौ छियालीस छात्राओं के खाते में पचास हज़ार भेजे जाएंगे। भुगतान होने के साथ ही जो है आवेदन के स्टेटस में भी जो है अपडेट की, कर दिया जाएगा कि आपका जो पेमेंट हो चुका है। और आपको बता दें कि अप्रैल 2021 तक जो है स्नातक उत्तीर्ण करने वाली छात्राओं को पच्चीस हज़ार की राशि और उसके बाद जो भी छात्राएं उत्तीर्ण की है उनको पचास हज़ार की राशि दी जाती है इस योजना के तहत। यहाँ पे ये बताया गया। अब चलिए मेन जो बात है उसके ऊपर हम आते हैं। यहाँ पे कितना भुगतान अभी तक के छात्राओं को किया गया है ये डेटा जो है दे दिया गया है। तो नब्बे करोड़ तकरीबन जो है उनचालीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये जो है भेजे जा चुके हैं छात्राओं के खाते में। बची हुई जो छात्राएं हैं उनका भी पेमेंट जो है जल्द ही किया जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो बताया जा रहा है कि तेरह हज़ार छात्राओं के आवेदन में जो है गड़बड़ी और बहुत छात्राओं को अभी तक तो रुचि ही नहीं है, यानी कि इस योजना का आवेदन बहुत सारी छात्राओं ने किया ही नहीं है। आपको जो है अपना नाम पोर्टल के ऊपर कैसे देखना है ये भी हम आपको बताएंगे वीडियो के एंड में। यहाँ पे देखिए बी आर ए बी यू के जो विभिन्न कॉलेज से जो पचास हज़ार की योजना लागू होने के बाद से जो पैंतीस हज़ार दो सौ छात्राओं ने जो स्नातक उत्तीर्ण किया है और इसमें जो है पोर्टल पर बाईस हज़ार दो सौ सत्तावन छात्राओं ने ही जो है रजिस्ट्रेशन कराया है। शेष छात्राओं ने या तो योजना में जो रुचि नहीं दिखाई है या उनके पिता के नाम या अन्य विवरण में जो है गड़बड़ी मिली है, जिसके वजह से जो है उनका अभी आवेदन पेंडिंग है या रिजेक्टेड हो गया है। निर्धारित अवधि में जो है उन्होंने आवेदन नहीं किया और फिलहाल kanya utthan yojana का पोर्टल जो है बंद है। पोर्टल खुलने के बाद जो है छात्रा जो भी छात्राएं हैं वो आवेदन कर सकेंगी, ये बताया गया है। और 2023 के लिए जो है घोषणा के बाद भी जो नहीं खुला है पोर्टल। 2020 से 23 सेशन की छात्राओं के बारे में बताया गया कि इनका जो है नाम पोर्टल के ऊपर ऐड कर देना है, जिससे कि छात्राएं जो अपना आवेदन कर पाए। लेकिन छात्राओं का नाम ही ऐड नहीं हुआ है तो आवेदन कहाँ से कर पाएंगे। और इसके लिए जो है अभी बताया गया है कि पोर्टल को जल्द ही ओपन किया जाएगा, जिससे कि छात्राओं का नाम जो है पोर्टल के ऊपर ऐड हो जाए और उससे जो छात्राएं अपना अप्लाई कर पाएँ। 2019 से 22 सेशन की छात्राएं भी इसमें शामिल है, 20 से 23 सेशन की भी छात्राएं शामिल है। 2020 से 23 सेशन की छात्राओं को कहीं पे भी डॉक्यूमेंट अभी फ़िलहाल जमा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि विश्वविद्यालय स्तर से ये रिपोर्ट मिला है कि छात्राओं ने जो परीक्षा फॉर्म भरा था उसके आधार पे जो है उनका नाम अपडेट पोर्टल के ऊपर किया जाएगा। अभी जो है आप सभी को अपना नाम कैसे चेक करना है, रिजल्ट प्रेजेंट है या नॉट प्रेजेंट है, ये कैसे देखना है, तो अभी मोबाइल के ऊपर जो गूगल ओपन करिए, वहाँ पे जा कर के ClickToday सर्च करिए। जैसे ही ClickToday सर्च करिएगा पहला वेबसाइट ओपन होकर के आएगा। इसके ऊपर जो आपको क्लिक करना रहेगा, क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे जो है लेटेस्ट में आपको दिखाई दे रहा है medhasoft Bihar इसके ऊपर जो आपको क्लिक करना रहेगा, जैसे इसके ऊपर क्लिक करिएगा नीचे जो है पोस्ट पूरा जो है डिटेल्स में पता चल जाएगा। ये फ़िलहाल अगस्त तक के पेमेंट के बारे में बताया गया है। और अगर आपको अपना नाम लिस्ट में चेक करना है तो नेम चेक इन लिस्ट, और कॉलेज का नाम चेक करना है तो ऊपर वाला लिंक है जो कि चेक नाउ आपको दिख रहा है। बाकी आपको एक और चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, आप सभी जो है हमारा WhatsApp Channel ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पे लिंक है, फॉलो कर लीजिए जा करके, और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि जितने भी अपडेट है आप सभी तक जो है टाइम टू टाइम पहुँचते रहे। तो यहाँ पे आपको जो अपना नेम चेक इन लिस्ट पे जो है लिंक के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है ऑफिशियल वेबसाइट जो है medhasoft का खुलेगा, आपको अपना यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपके मार्कशीट के ऊपर छपा हुआ है वो डालेंगे और फाइनल ईयर का मार्कशीट नंबर डालेंगे। रिजल्ट प्रेजेंट अगर दिखाता है तो आपको आवेदन के लिए जो है पोर्टल ओपन होने का इंतज़ार करना है। नॉट प्रेजेंट दिखाता है तो नाम ऐड होने के लिए जो इंतज़ार करना है। नाम ऐड करने के लिए अभी तक जो शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किया है लेकिन पोर्टल को ओपन नहीं किया है, जिस वजह से यूनिवर्सिटी जो है लॉगिन नहीं कर पा रही है और छात्राओं का नाम ऐड नहीं कर पा रही है। जैसे ही नाम ऐड होना शुरू होगा हम आपको जो है वीडियो के माध्यम से अपडेट दे करके बताएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को ऑन करके रख लीजिए। तो आज की वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन आप सभी को देनी थी, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।